तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं जो यह मेरी शेल्फ में किचिन की इनका भी थोड़ा सा कलर डल सा हो गया है और यह अच्छा भी निलग रहा जैसे आज कल न्यू मॉडर्ण किचन में थोड़ा सा ब्राइट इन कलर किचन रहते हैं तो आज हम वही करेंगे हम इनको सब पे पेइंट करेंगे और किचन को करेंगे ट्रांसफूम पहले कुछ यह ऐसा दिखता हूँ कुछ इस तरह कलो शाइन सारी है इसमें अभी हम आज करने वाले हैं इनको उतारेंगे इन पर पेंट करेंगे और बाद में देखेंगे कैसी लुक आती है और आप कैसे इसको अपने घर पर खुद कर सकते हैं मैं वह भी दिखाने वाला हूँ सो अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं तो इनको आप दो तरीके से कर सकते हैं या तो आप इसको खोल लीजिए नॉर्मली आज कल वालों में ऐसे हिंज लगे रहते हैं अंदर आप यहां पर यह दो बोल्ट रहते हैं हमारे इनको खोल दोगे तो यह हिंज कैबिने थ्रोटल बाहर जाएगा इसका डोर जो है और दूसरा ही है कि आप इसके ओपर ही कर लो उपर में थोड़ा सा इश्यू होएगा उपर से अच्छे से कर नहीं पाओगे तो मैं तो खोल के कर रहा हूँ तो अभी दिखा रहा हूं कि कैसे खोलेंगे तो अब हम इनको खोलने वाले हैं तो कु मिस्टेक बता गया तो यह वाला जो नट होता है यह एजस्टमेंट की लिए होता है इसको आपको पूरा अंदर की तरफ राउन करना होता है तक यह खुलेगा और पीछे वाला जरे आप लूज कर दो कि तो यह स्लाइडिन करके बाहरा आ जाएगा यहां से यह ऐसे होता है स्लाइड करके तो उन्तर से भागता है तो अभी मैं करके इसाब उतार लेता हूं उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं और इनको अच्छे से मैंने उस कपड़े से साफ कर लिया अभी हम्यूज करने वाले हैं हमें थोड़ा थीनर चाहिए एक मैं दो लीटर पेंट लिगा आया हूं एक बॉक्स एरा एक बॉक्स उधर है और एक बरश इसके खाज ज़रू रहता है तो अभी पेंट हो काड़ा पॉड़ा पॉस में थीनर मिलाएंगे और आगे का प्रसेस शुरू करते हैं आप लोगों को दिखाता हूं कैसे करते हैं तो अभी पेंट के लिब्बे को ओपन करने वाले उसके लिए आप कुछ भी उसक्ता है मेरे पास यह है नहीं तो आप चाहिए तो आपके घर पी स्क करते रहें तो यह जरी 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 अपा जाएगा जैसे तुम्हें दिख जाए कि यहां यहां पर ओपन हो गया है तो इसको हाथ से तुम उपन कर सकते हैं और मैं कुछ ऐसा कलर लेकर आगा हूं इसका नाम है स्मॉक ग्रे और अभी दो डिबाब लिकुल फुल है तो अभी अभी तो आधिन मिक्स नहीं करना पड़ेगा पहले मैं डायट इसकी कोट कर लूँआ उसका अधर मुझे लग रहे है तो इसमें थोड़ा थीनर मिला लूँआ था कि लाइट हो जाए तो चलो स्टार्ट करते हैं अभी आथो चलो स्टार्ट करते हैं अगर तुम्हें लग करेंगी मैं एक बेस कोट मारूँआ पहले इससे थोड़ा सक कलर पगड़ ले और उसको सूखने के बाद उसके एक और कोट मारूँआ तो अगर आज यह नहीं सूखता है तो मैं आज की वीडियो बेस कोट कर दूँआ बाद में जब फाइनल कर दूँआ तो उसके लगा के कलिप आगे एड गर दूँआ तो चलो मैं पेंट करता हूँ तो तक आप लोग टाइम लेप्स देखो थोड़े बहुत मिलते हैं आगे आप लोगों को कर दो चलो मैं आप लोगों कर दो दूँआ हैं आप लोगों को हाँ तो गाइज मैंने इसे फर्स्ट कोट कर लिया है पूरा और अभी फर्स्ट भी काफी अच्छा हुआ है बस यह थोड़ा एजिस के आसपास अच्छी से नहीं हुआ यह सब क्लियर हो जाएगा और बाकी बच गई है यह हमारी साइड एजिस यह चार तरफ से बच वही है क्योंकि अभी मैंने इसको नीचे रखा हुआ है तो साइड मे करने पाऊं नहीं तो मेरे नीचे जमीन पर पेंट लग जाएगा तो मैं इसको करता हूं फिनिशिंग बाकी सब भी कर लेता हूं पेंट वह चार वहां रखें और एक यहां रखा एक और तो आपको मिलते हैं यह सब करने के बाद हाँ तो क्विक अपडेट यह है कि इन पर लगे पहला कोट हो गया है सब पर अधर और ये इधर हैं अभी इस वाले पर मैं और राहा हूं सेगनल को अड़ों क्यों क्याता हूं कैसा दिखर रहा है और फेन SH C ich क्याल चाल तो अभी सीन कुछ ऐसा है कि अभी तो हो गई रात यह से टाइम देख सकते हैं तो मुद्स-क्यारा बच गए हैं मैं बीच में आफी सारा काम निपटाया दिखाता हूं क्या निपटाया और फिर मैं शाम को भार चला गया था थोड़ा काम रहे गया जितना होसका म यहां पर थोड़ावत नीचे गर गया और यह थे मेरे ड्रॉर्स चार इन पर लगा है फर्स्ट कोट और इस वाले भी लगा है फर्स्ट कोट तो फर्स्ट कोट काफी अच्छा लगा है वैसे तो पर ठीक था तो अभी वह है ड्रूम जिसमें मैंने जो फिनिश हैं वह सब करके मैंने तीनों साइड कर ली थी यह बाकी साइड सब की कम्प्लीट है ऐसे इस साइड से भी तो यह हैं फिनिश यह रहे हैं अभी सूक और वीडियो में तो कर्टेंस का और इसका सेम मैच हो रहा है पर रियाल्टी में यह कलर बहुत अलग है थोड़ा कैमरे में दिख र वाला एरिया भी बचा हुआ है तो उनको और इनको बाद में कम्प्लीट करूंगा यह वीडियो नहीं तक आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में I hope you guys enjoyed this वीडियो नहीं समझ में आया तो अगली बारी में बिल्कुल क्लियर करके दिखाऊंगा क्योंकि आज मैं थोड़ा झाल